28 सितंबर को इंदौर की राव तहसील के ग्राम रंगवास में आपकी सरकार आपके द्वार सारजनिक मंच से मानिय उच्छिक्षा एवं खेल मंत्री जीतू पटवारी द्वारा सभी पटवारियों को 100% दे रिश्वत लेने वाले ब्यान को लेकर पटवारियों में काफी आक की गई है पटवारी संद का कहना है कि जीतू पटवारी द्वारत दिये गए ब्यान से निश्चित रूप से प्रदेश के समस्त पटवारियों के मान समान स्वाभिमान और असमिता पर घोर कुठारा घान है एक जिमिदार पत पर आसीन एक मंत्री द्वारत आरजनिक मंच इस प्रकार के ब्यान से निश्चित रूप से पूंपूरे प्रदेश का पटवारी स्वयं को अप्मानित महसूस कर रहा है। या सभी प्रकार की नुकसानियों का अंकलन हो सभी कारियों को वितरित परिसितियों में समय पर पून करता है। एक जिन्मेदार पर पर आसीन, एक मंत्री द्वारा सारविनिक मंचपर इस्प्रकार के बयान से निश्चित रुप से पूरे परदेश के पटवारी स्थियों को अपर पून करता है। इसी के विरोध में हम लोगों ने ग्यापन देने का निर्णा लिया है। जब हमें वो 100% कहते हैं तो उनको ये भी सोचना पड़ेगा कि वे किस आसे से हमें लगभख 20 विभागों के कारी सौंपते हैं और उनकारियों को हम विश्वसनी तरीके से करते हैं। इनको इस संबन में उनको जवाब देना चाहिए। हमें वो किस प्रकार से हमारे उपर भरोसा करते हैं। और एक मंत्री को करमचारी के लिए ऐसे सब्सक्राइब नहीं करना चाहिए क्योंकि हम उनकी रीड की हड़ी है। अच्छा किस तरह का विरोज़ाब करना चाहते हैं। हम ग्यापन सौंपेंगे। और ग्यापन सौंपेंगे। कि यापन में हमारा एक तो सारवजिनिक मंच से जो जीतु पटवारी जी ने पटवारियों को सब्सक्राइब उसका विरोध कर विरोध सरूख है हम पटवारी जी ने हम पटवारियों को सब्सक्राइब उसके विरोध में हम लोगों ने यह धर्ना प्रदर्शन चालू किया है यह पूरे मध्प्रदेश पटवारी संग के आभवन पर चल रहा है कि उनके लिए यह हम कहा रहे हैं कि जब तक वो माफी नहीं मागेंगे जब तक वो इस्तिफा नहीं देगे तब तक हम लोग इसे हर्ताल करते रहेंगे